हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हाउ टू मेक ए ट्रांस्पेरेंट फोल्डर और दूसरा क्वेशन रहेगा हमारा फोल्डर विदोट एनी नेम तो यह दोनू क्वेशन बहुत ही ट्रिकी हैं आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इसमें कि भाई कै और एक कैसे हम ट्रांस्पेरेंट फोल्डर क्रीट कर सकते हैं अग्वThat उसलिट का मनदलब यह हूए ये देखें杯 करके के रखेंऊ तो इसको इसको में ओपन कर सकता हूं बट ये किसी किसी को दिख नहीं रहा है जब yahaan पर cursor आएगा तब ही किसी को पता चलेगा तो यह आप देख सकते हो इसको मैं एक दूसरी जहगा पर ले जा सकता हूं बैट इसका ना तो नाम है कोई और ना ही यह दिख रहा है तो यह कैसे हुआ मैं आपको अभी बताने जा तो इसको मैं अभी delete कर लेता हूँ, delete करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, एक नया folder generate कर रहा हूँ, तो आप देखते रहिएगा, यहां पर new पर मैं गया, यहां folder पर click किया, और यह मेरे पास new folder अभी आपको दिख रहा है, but मैं इसको क्या करने जा रहा हूँ, सबसे पहले मु क्लिक करने के बाद यह जब select हुआ होगा, तो इसको कर देना है delete, delete करने के बाद आपको लिखना है सिरफ क्या, alt को दबा करके 255 दबाना है, क्या करोगे, alt 255, यह दबा दिया, अब इंटर मारना है, अब मैंने इंटर मार दिया, तो यह आपके सामने दिख रहा है आपको ऐसा folder, जिसका कोई भी नाम नहीं है अभी, ठीक है, अब इसको हम transparent बनाएंगे, तो कैसे हम transparent बनाएंगे, सबसे पहले हम इसके ओपर right click करेंगे, properties के ओपर जाएंगे, properties के बाद यहाँ पर customize के ओपर जाएंगे, और यहाँ change icon नाम का एक आपको button दिख रहा है, इसके ओपर कर देंगे, और यह आप देख रहे हैं कि आपके पास समने एक ऐसा folder बन चुका है, जो के invisible है, ना तो दिख रहा है, और साथ ही साथ इसका नाम भी नहीं है, तो यह था हमारा आज का topic, तो मुझे लगता है कि आपको यह काफी अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा ह होंगी, वो आप देख पाएंगे, और इसली आपको काफी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, तो thank you, thanks a lot.